लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती।
अभी तो जंग है जारी, अभी हारा नहीं है तू। जो सहले तंज सारे, ऐसा बेचारा नहीं है तू।
अभी तो जंग है जारी, अभी हारा नहीं तू। जो सहले तंज सारे, ऐसा बेचारा नहीं तू। भरोसा रख खुदा पे और अपने हौसलों पे, तुझे तो चांद बनना है, कोई तारा नहीं तू। करेंगे वो जो करना है, जो चाहेंगे वो होगा। ये अब तू ठान ले, तकदीर से भी बोल के रख। कसौटी वक्त की है, हौसलों को तोल के रख। जो उड़ना है तुझे ऊंचा, परों को खोल के रख। कसौटी वक्त की है, हौसलों।
Good evening all of you. आप सभी का जोश हाई है? ये सॉन्ग सुनकर आपके अंदर जोश जो है वो हाई हो जाना चाहिए, ताकि जो भी क्वेश्चन आए उसे आप कैच कर लें। तो आप सभी को BIHTA COMPETITIVE CLASSES के यूट्यूब चैनल पे मैं आलोक स्वागत करता हूं। और आज हम लोग ज्योग्राफी सीरीज 25 देखेंगे। इससे पहले 24 सीरीज तक देख चुके हैं, तो आप सभी पीछे के वीडियो रिकॉल करते रहें। जो लोग नए हैं वो लोग पहले पीछे के भी वीडियो देखें और डेली लाइव चैट में जुड़े। सभी लोग लाइव चैट में आंसर करेंगे, जितने लोग हैं सभी लोग आंसर करेंगे। सभी को गुड इवनिंग, सभी लोगों को गुड इवनिंग। और जो नए हैं वो सब्सक्राइब करें, बाकी लोग लाइक शेयर करें, सभी लोग क्लास को शेयर भी करें और सभी लोग जुड़ें। आपका क्लास का समय शाम के 7 बजे स्पेशल ज्योग्राफी सीरीज, सुबह में daily current AFFAIRS सीरीज सुबह के 6 बजे। तो सभी लोग टाइम से जुड़े। आपके परीक्षा के दृष्टि से काफ़ी अहम प्रश्न यहाँ पे लाया जाता है ताकि आप परीक्षा को क्रैक कर सके, इसलिए आप सभी क्लास को फॉलो करते रहें। तो सभी लोग जुड़ें, सभी लोग जुड़े डेली शाम के 7 बजे, डेली शाम के 7 बजे सभी लोग स्पेशल ज्योग्राफी सीरीज में जुड़े और सुबह में daily current AFFAIRS सीरीज। तो आप सभी अपने तैयारी के लेकर काफ़ी जो है वो एक्टिव रहें, हमेशा जो है वो सतर्क रहें, क्योंकि आने वाला जो भी एग्ज़ाम है उसमें आपका ज्योग्राफी या आपका पॉलिटी से रिलेटेड या जो भी GS के क्वेश्चन आते हैं वो जो है काफ़ी अब पहले जैसा क्वेश्चन नहीं रहा है, सब डीपली क्वेश्चन पूछा जाता है। इसलिए आप सभी जो है इसे ढंग से फॉलो करें, सही ढंग से फॉलो करें, ताकि आप क्वेश्चन को समझ सके और एग्जाम में बेहतर परफॉर्म कर सके आप। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी रेडी होंगे, आप सभी रेडी होंगे। क्वेश्चन लाया जाए, आप सभी क्वेश्चन बनाने के लिए तैयार हैं? आज का क्वेश्चन जो है वो जलमंडल से रिलेटेड है, यानी कि जलमंडल से क्वेश्चन आपके लिए मैं लगभग 15-16 क्वेश्चन लाया हूँ ताकि आपका पूरा जलमंडल को क्लियर किया जाए। तो जलमंडल से रिलेटेड क्वेश्चन है, आप सभी रेडी रहें, मैं लाता हूँ आपके लिए क्वेश्चन। तो <clears throat> रेडी हो जाएं सभी लोग। एक नंबर क्वेश्चन है कि पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के लगभग कितने भाग पर जल का विस्तार है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगर हम बात करें जलमंडल के, तो धरातल पर जो भी जल के स्रोत हैं सभी को मिलाकर ही उसे जलमंडल कहा जाता है। तो पृथ्वी पर कुल क्षेत्रफल जो है उसके कितने प्रतिशत भाग पर जल का विस्तार है। जैसे ये मेरा अर्थ है, इसे आप जो है पहचान रहे हैं, यही अर्थ है। तो इसमें कितने प्रतिशत भाग पे जो है वो जल का विस्तार है और कितने प्रतिशत भाग पे स्थल का विस्तार है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि पृथ्वी के कुल कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पर जल का विस्तार है। ऑप्शन नंबर एक है आपका 71%, बी है 89%, सी है 80% और डी है इनमें से कोई नहीं। तो पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के लगभग 71% भाग पर जल का विस्तार है, ध्यान रखना है, यानी कि 71% भाग पर जल का विस्तार है। तो उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के लगभग कितने प्रतिशत भाग पर स्थल का विस्तार है। तो आप सभी अब निकाल सकते हैं इसे। अभी हम लोग पिछले क्वेश्चन में देखें कि पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के 71% भाग पर जो है वो जल का विस्तार है। तो आपका जो है कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पे स्थल का विस्तार है, यहाँ देख सकते हैं ये पृथ्वी पर जो है वो जल का विस्तार 71%, तो कितने परसेंट भाग पे स्थल का विस्तार होगा। तो आप सभी इसका आंसर निकालें। सभी लोग कमेंट करें, जितने लोग हैं सभी लोग कमेंट करें। 29%, बी है 19%, सी है 30%, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा एक नंबर 29%, यानी कि पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के लगभग 29% भाग पर जल का विस्तार है, जबकि 71% भाग पर स्थल का विस्तार है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी पर जल का अधिकता के बावजूद भी पीने लायक जल कुल जल का कितना भाग है। तो <clears throat> अभी हम लोग देखें कि पृथ्वी पर जो है जल का विस्तार देखा जाए तो 71%, यानी कि इस स्थल पर जो है कुल जल का विस्तार 71% पर जल ही है, तो जलमंडल कह सकते हैं। इसीलिए पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। आप सभी जो है वो सौरमंडल से रिलेटेड वीडियो अगर देखे होंगे तो वहाँ पर मैं बताया हूँ कि पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। तो आप सभी अगर नहीं देखे तो वो वीडियो देखें, आपका पूरा सौरमंडल क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे कह रहा है कि पृथ्वी पर जल की अधिकता के बावजूद भी पीने लायक जल कुल जल भाग का है, यानी कि कितने प्रतिशत जल जो है वो पीने लायक है। तो ऑप्शन है आपका एक नंबर 5% से कम, बी है तीन परसेंट से कम, सी है बीस परसेंट से कम और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इक्यासी परसेंट जल है, लेकिन पीने लायक जल जो है वो मात्र आपका तीन परसेंट से कम है, यानी कि इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। इकहत्तर प्रतिशत भाग पे जल है, लेकिन उसका मात्र तीन प्रतिशत से भी कम जल पीने योग्य है, बाकी सब जल जो है वो आपका खरा जल है, तो वो पीने योग्य जल नहीं है। तो ध्यान रखेंगे कि आपका तीन प्रतिशत से कम ही जो है वो जल जिसे हम पी सकते हैं। तो जल मंडल तो है, लेकिन पीने लायक जल जो है वो सभी नहीं है। अगला क्वेश्चन है, किसे स्थल गोलार्ध कहा जाता है? किसे स्थल गोलार्ध कहा जाता है? आप आंसर करें इसका। किसे स्थल गोलार्ध कहा जाता है? ऑप्शन है एक नंबर उत्तरी गोलार्ध, बी है दक्षिणी गोलार्ध, सी है पूर्वी गोलार्ध और डी है पश्चिमी गोलार्ध। तो इसका सभी लोग आंसर करिए। क्वेश्चन में पहले भी आप सभी को बताया हूं कि किसे जो है स्थल गोलार्ध और किसे जल गोलार्ध कहा जाता है। तो सभी लोग इसका आंसर करें, किसे स्थल गोलार्ध कहा जाता है। आंसर करें सभी लोग, सभी लोग इसका आंसर करें। तो इसका आंसर एक नंबर सही है आप सभी का, उत्तरी गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध जो है वो स्थल गोलार्ध कहलाता है, क्योंकि उत्तरी गोलार्ध, जैसे हम बात करते हैं उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध का, तो ये मेरा अर्थ है और अर्थ के बीचों बीच जो है वो इक्वेटर जीरो डिग्री है और इक्वेटर के ऊपर ये आपका उत्तरी गोलार्ध है और नीचे आपका दक्षिणी गोलार्ध है। तो उत्तरी गोलार्ध को स्थल गोलार्ध कहा जाता है क्योंकि उत्तरी गोलार्ध के 39 परसेंट भाग पर जो है वो आपका स्थल का विस्तार है, ध्यान रखना है। 39 परसेंट भाग पे स्थल का विस्तार है, बाकी के जो भाग है उस पर जल का विस्तार है। तो इसलिए उत्तरी गोलार्ध को स्थल गोलार्ध कहा जाता है। दक्षिणी गोलार्ध की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आपका जो है वो जल का विस्तार इक्यासी परसेंट भाग पे है, इसलिए दक्षिणी गोलार्ध को जल गोलार्ध कहा जाता है। तो ध्यान रखेंगे कि उत्तरी गोलार्ध में जो है वो 39 परसेंट पे स्थल का विस्तार है, बाकी पे आपका जो है वो जल का विस्तार है। सॉरी 39 परसेंट भाग पर सागर का विस्तार है और बाकी के जो रेस्ट हैं उस पर स्थल का विस्तार है। तो यह कह सकते हैं कि आपका जो है वो 61 परसेंट लगभग स्थल का विस्तार है, इसलिए उत्तरी गोलार्ध को स्थल गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में 81 परसेंट भाग पे जल का विस्तार है, इसीलिए इसे जलीय गोलार्ध कहा जाता है। तो इस तरह से पॉइंट को क्लियर रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, तो इसका आंसर करें आप सभी, किसे जल गोलार्ध कहा जाता है? किसे जल गोलार्ध कहा जाता है? सभी लोग आंसर करें, जितने लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग आंसर करें। और मैं प्रतिदिन बोलता हूं कि आप सभी जो है अपने दोस्तों को भी लाएं, सभी लोगों को जोड़ें ताकि जो है कंपटीशन ज़्यादा हो। तो डेली कोशिश करना है कि एक नए लोगों को शामिल करें लाइव चैट में, ताकि जो है वो सभी को अच्छा लगे और सभी लोगों तक ये क्लास पहुंचे। तो सभी लोग शेयर करें, सभी लोगों को शामिल करें आप सभी। तो सभी लोग जुड़े, जितने लोग हैं सभी लोग जुड़े शाम के सात बजे और सुबह के छः बजे।
खासकर मैं बार बार कहता हूं कि जो भी आप कंपटीशन की तैयारी करते हैं, आ, अगर आपको आगामी बिहार दरोगा एग्जाम देना है तो आप इसे ढंग से फॉलो करें, डेली अच्छा से फॉलो करें, आप जो है वो बिहार एसआई क्रैक कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको जो है वो इस क्लास को फॉलो करना होगा, तो आप सभी इसमें चुके नहीं, आप सभी फॉलो करते रहें। तो आइए इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग किए, किसे जल गोलार्ध कहा जाता है? तो बिल्कुल इसका आंसर जो है वो दक्षिणी गोलार्ध हो जाएगा, क्योंकि अभी हम लोग देखें कि दक्षिणी गोलार्ध में 81% भाग पर जल का विस्तार है, इसलिए इसे जलीय गोलार्ध कहा जाता है, जबकि उत्तरी गोलार्ध को स्थल गोलार्ध कहा जाता है। तो ये दो ही गोलार्ध है, ध्यान रखेंगे, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर जल का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? पृथ्वी पर जल का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? ऑप्शन है एक नंबर नदी, बी है नहर, सी है महासागर और डी है इनमें से कोई नहीं। तो पृथ्वी पर जल का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? सभी लोग आंसर करें, जितने लोग हैं सभी लोग इसका आंसर करें कि पृथ्वी पर कितने, पृथ्वी पर जल का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? सभी लोग इसका आंसर करें, जितने लोग हैं सभी लोग आंसर करें। तो बिल्कुल इसका आंसर सी हो जाएगा, महासागर। पृथ्वी पर जल का सबसे बड़ा स्रोत जो है वो महासागर है, तो महासागर इसका आंसर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। पृथ्वी पर जल का सबसे बड़ा स्रोत जो है वो महासागर होते हैं, ध्यान रखना है आप सभी को। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर कुल कितने महासागर हैं? पृथ्वी पर कुल कितने महासागर हैं? सभी लोग बताएं। एक नंबर है चार, बी है पांच, सी है छह और डी है सात। तो पृथ्वी पर कुल कितने महासागर हैं? सभी लोग आंसर करें। इससे पहले हम लोग एक क्लास देखे थे जिसमें देखे थे महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत, जिसमें वेगनर का महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत देखे थे। तो वेगनर के महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत के अनुसार एक महाद्वीप था और एक महासागर था। महाद्वीप का नाम पैंजिया था, जबकि एक महासागर था जिसका नाम क्या था? सभी लोग कमेंट करें। एक महासागर वेगनर के महाद्वीपीय सिद्धांत के अनुसार पैंजिया के चारों तरफ एक महासागर का विस्तार था, उस महासागर का नाम क्या है? सभी लोग कमेंट करें, जितने लोग हैं सभी लोग कमेंट करें। पृथ्वी पर एकमात्र महासागर जिसका नाम क्या था? एकमात्र महासागर जिसका नाम क्या था? सभी लोग बताएं। इसका आंसर सभी लोग करें, क्योंकि यह मैं पीछे पढ़ा चुका हूं वेगनर के महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत में, और नहीं याद है तो आप पीछे की वीडियो रिकॉल नहीं कर रहे हैं, इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि सभी लोग रिकॉल करें।
पृथ्वी पर कुल कितने महासागर है और पहले एक महासागर थे जिसका नाम बिल्कुल आप सभी का जो है सही है, कुछ लोगों का जो है वो सही है, बाकी लोग सभी लोग जो है कमेंट करें, जितने लोग हैं सभी लोग कमेंट करेंगे। इसका नाम पैंथालासा था, एक महाद्वीप पैंजिया और एक महासागर पैंथालासा था। तो इसी पैंथालासा से आज वर्तमान में जो है वो पांच महासागर हैं, ध्यान रखेंगे, पांच महासागर और सात महाद्वीप हैं। तो हम लोग महासागर और महाद्वीप से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो उस क्लास में देख चुके हैं, तो आप सभी रिपीट करें उस क्लास को। तो पृथ्वी पर कुल कितने महासागर हैं? तो अभी वर्तमान में पांच महासागर है, जिसमें आपका प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर और अंटार्कटिक महासागर। तो ये पांच महासागर हैं, ध्यान रखना है। तो अभी हमारे पृथ्वी पर पांच महासागर हैं। अगला क्वेश्चन है, महासागरीय जल में पाए जाने वाले लवण सबसे अधिक है, यानी कि महासागरीय जल में सबसे अधिक पाए जाने वाले लवण कौन है? जैसे महासागरीय जल जो होते हैं वो लवणीय होते हैं, खरा होते हैं, क्योंकि उसमें लवण की मात्रा जो है वो काफ़ी होती है। तो अगर हम बात करते हैं कि महासागरीय जल में जो है सबसे अधिक पाए जाने वाला लवण की प्रतिशत किसका है, सबसे अधिक किसका प्रतिशत है लवण में, तो एक नंबर ऑप्शन है आपका सोडियम क्लोराइड, बी है मैग्नीशियम क्लोराइड, सी है मैग्नीशियम सल्फेट और डी है कैल्शियम सल्फेट। तो महासागरीय जल में पाए जाने वाले लवण सबसे अधिक कौन है? सभी लोग आंसर करें, जितने लोग हैं सभी लोग आंसर करें, सभी लोग आंसर करें इसका। तो इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा सोडियम क्लोराइड। सोडियम क्लोराइड सबसे अधिक, जिसकी मात्रा अगर हम बात करें तो 77 पॉइंट से एबव होते हैं, यानी कि 77 पॉइंट जो है वो 8 परसेंट आपका सोडियम क्लोराइड लवण रहता है, ध्यान रखेंगे, इसलिए लवणता इसमें रहती है। सेकेंड अगर बात करें तो सेकेंड में आपका मैग्नीशियम क्लोराइड हो जाती है, जिसकी प्रतिशत 10.9 प्रतिशत होती है। तीसरा पर मैग्नीशियम सल्फेट होती है, जिसकी प्रतिशत 4.7 प्रतिशत होती है। और चौथा पर कैल्शियम सल्फेट जो कि 3.6 प्रतिशत होती है। तो सोडियम क्लोराइड आप लोग ध्यान रखेंगे, सबसे अधिक लवणता में सोडियम क्लोराइड होती है, जिसकी मात्रा 77.8 परसेंट हो जाती है। तो इस तरह से ध्यान रखेंगे कि सबसे अधिक लवणता में अगर प्रतिशत देखा जाए तो सबसे अधिक प्रतिशत सोडियम क्लोराइड की होती है, ध्यान रखना है। कैसा आप सभी को क्लास समझ में आ रहा है? सभी लोगों को ज्योग्राफी समझ में आ रहा है या नहीं? अगर इतना में भी आप सभी नहीं समझ रहे हैं तो जो है वो फिर बहुत मुश्किल होगा, इसलिए आप सभी समझने की कोशिश करें। कहीं पे भी डाउट हो आप सभी जो है पूछ सकते हैं। इसके अलावा मैं बार-बार कहता हूं कि आप सभी जो है वो क्लास को रिपीट करते रहें, रिकॉल करते रहें, बार बार देखें, तभी जाकर जो है वो आपका क्वेश्चन क्लियर हो सकता है, अन्यथा नहीं हो सकता है। इसलिए आप सभी जो है वो जो है वो क्लास को पीछे के भी वीडियो, जो कोई भी वीडियो है वो सभी को रिकॉल करें। इसके अलावा मैं बार बार कहता हूं कि आप सभी अगर जो है वो सब्जेक्टिव क्लास किए हैं तो सब्जेक्टिव क्लास किए हैं तो आपका जो है वो ये ऑब्जेक्टिव बहुत आसान लगता होगा, लेकिन जो लोग सब्जेक्टिव नहीं पढ़े हैं GS को उनको थोड़ा टफ लगेगा, लेकिन फिर भी आप समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जो है वो जब जो लोग सब्जेक्टिव पढ़ लेते हैं उनके लिए थोड़ा आसान हो जाता है समझ, क्वेश्चन ये ये समझे हुए रहते हैं, लेकिन जो लोग नहीं समझे हैं उनको थोड़ा टफ लगेगा, उनको दो चार बार वीडियो देखेंगे तभी जाकर जो है समझ में आएगा। मैं ज़्यादातर कोशिश कर, करता हूं कि जितना ज़्यादा क्वेश्चन हो मैं समझा दूं आपको, ताकि आपको कोई परेशानी नहीं हो। लेकिन फिर भी अगर आप जो है वो आपका क्लियर नहीं हो रहा है, ज्योग्राफी नहीं पढ़ रहे हैं, तो आपके लिए अगर नज़दीक में है तो आपके लिए ऑफलाइन बैच भी है। अभी जो है वो कल से यानी कि सात फरवरी से एक GS की न्यू बैच आ रही है, ये ग्यारह बजे से एक बजे तक। तो जो लोग नियर बाई में हैं वो सभी लोग क्लास ज्वाइन करें, ऑफलाइन ज्वाइन करें। देखिएगा आप जो है वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ज़बरदस्त ढंग से पकड़ सकते हैं। इसलिए आप सभी जो है सब्जेक्टिव अगर पॉसिबल हो तो आप सभी जो है वो ऑफलाइन बैच ज्वाइन करें। ग्यारह से एक में सात फरवरी से स्टार्ट हो रही है, सभी लोग उसमें शामिल हुए और उसके बाद जो है वो <coughs> देखिएगा आप यूट्यूब पे भी कमाल कर सकते हैं, ऑब्जेक्टिव को ज़बरदस्त ढंग से पकड़ेंगे, पूरे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। खासकर जो भी बीपीएससी दरोगा या अन्य एग्जाम की तैयारी करते हैं वो सभी लोग क्लास ज्वाइन करें, क्योंकि अब देख रहे हैं कि एसएससी एमटीएस वगैरह में भी आपका GS को प्राथमिकता दे दिया गया, एसएससी सीजीएल में मेंस में भी आपका GS जोड़ दिया गया। तो इसलिए GS के वैल्यू को आप लोग समझें और सभी लोग ऑफलाइन ऑनलाइन क्लास करें, ऑफलाइन में जुड़ें, ऑफलाइन में सभी लोग आकर जो है वो डीपली अध्ययन करें, उसके बाद आप ऑनलाइन में क्वेश्चन बनाएं ताकि आपका एक भी क्वेश्चन ना छूट सके। इसलिए सभी लोग से उम्मीद करता हूं कि आप सभी जो है समझे होंगे बात को, और सभी लोग जो है जिनके भी दोस्त हैं या कोई है, आप सभी जो है वो भेजें, सभी लोगों को शामिल करें, सभी लोगों को क्लास में लाया जाए। और कल से ग्यारह बजे, कल से ग्यारह बजे जिनको भी ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करना है सभी लोग ज्वाइन करें, थोड़ा सा भी संकोच ना करें, जल्दी से क्लास ज्वाइन करें ताकि आप भी अपने GS को क्लियर करें। जो लोग GS सब्जेक्टिव पढ़े होंगे उनको ऑब्जेक्टिव कैसा लगता है, आप सभी में से कितने लोग जो है वो क्लास किए हुए हैं उनको क्वेश्चन कितना आसान लगता होगा, लगता होगा कि जो है ये सब क्वेश्चन हमसे बन गया होगा। लेकिन जो लोग नहीं पढ़े हैं उनको टफ लगता होगा। बहुत लोग मैक्सिमम मेरे बैच में जो है पॉलिटी पढ़े हुए थे, पॉलिटी उनको बहुत आसान लगा, लेकिन बहुत लोग अभी GS नहीं पढ़े उनको GS टफ लग रहा है। लेकिन जो लोग GS सब्जेक्टिव पढ़ लिए होंगे उनको आज ज्योग्राफी भी आसान लग रहा होगा। तो इसलिए सभी लोग ऑफलाइन ऑनलाइन ज्वाइन करें, आपका तैयारी बेहतर होगा, मैं ये गारंटी देता हूं। तो कल से 11 बजे ऑफलाइन बैच में जिनको शामिल होना है आइए और शामिल हों और ऑनलाइन में अपना ऑब्जेक्टिव को बेहतर करें। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन है उसे हम लोग देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है कि महासागरीय जल का औसत लवणता कितनी है। महासागरीय जल की औसत लवणता एक नंबर है 35% इकाई, बी है 50% इकाई, सी है 75% इकाई और डी कोई नहीं। तो बताइएगा कि महासागरीय लवणता की औसत लवणता कितनी है, महासागरीय जल की औसत लवणता कितनी है, सभी लोग आंसर करें। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर 35% इकाई। 35% इकाई जो है वो महासागरीय जल की औसत लवणता होती है, ध्यान रखेंगे। 35% इकाई, ये कितने बार एग्जाम में पूछ लिया गया क्वेश्चन है, तो ध्यान रखेंगे। महासागरीय लवणता को आपका प्रतिशत इकाई में ही व्यक्त किया जाता है, ध्यान रखेंगे कि महासागरीय लवणता को प्रतिशत इकाई में ही व्यक्त किया जाता है, यही इसका सिंबल होता है। तो प्रतिशत प्रति इकाई में जो है वो व्यक्त किया जाता है, जिसका अर्थ होता है ग्राम प्रति 1000, ग्राम प्रति 1000 इसका अर्थ होता है और इसे इसी में व्यक्त किया जाता है। तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि महासागरीय जल में सबसे अधिक लवणता पाई जाती है कहां पर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यहां से ध्यान देना है आपको कि महासागरीय जल में सबसे अधिक लवणता कहां पाई जाती है। ऑप्शन है कर्क रेखा के पास, बी है मकर रेखा के पास, ए प्लस बी विषुवत रेखा के पास। सभी लोग आंसर करें, जितने लोग हैं सभी लोग आंसर करें। जो लोग ज्योग्राफी पढ़े होंगे वो तो आसानी से इसका आंसर कर सकते हैं, लेकिन जो लोग नहीं पढ़े हैं उनको मुश्किल होगा। महासागरीय जल में सबसे अधिक लवणता कहाँ पाई जाती है, सभी लोग इसका आंसर करें। जितने लोग हैं सभी लोग इसका आंसर करें कि महासागरीय जल में सबसे अधिक लवणता कहाँ पाई जाती है। तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर जो है आप लोग को निकालना है। जैसे ये आपका जीरो डिग्री इक्वेटर है, तो जीरो डिग्री इक्वेटर है और यहाँ पर आपका उत्तरी गोलार्ध में साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा होती है और आपका नीचे में जो है साढ़े तेईस डिग्री मकर रेखा होती है। यही हो, यही आप लोग का जो है वो क्लियर होगा, ये सब जानते भी होंगे आप। तो कर्क रेखा, मकर रेखा और बीच में इक्वेटर है, ठीक है। तो कह रहा है कि सबसे अधिक लवणता कहाँ पाई जाती है, तो सबसे अधिक टेम्परेचर जो है आपका कर्क रेखा और मकर रेखा के पास होने के कारण जो है यहाँ पे लवणता सबसे अधिक होती है। लेकिन आपका जो है इक्वेटर के पास प्रतिदिन पता है कि आपको बारिश होती है, तो बारिश होने के कारण यहाँ पे जो है वो महासागर के अंदर लवणता कम पाई जाती है, क्योंकि यहाँ पे डेली बारिश होती है। लेकिन यहाँ पे गर्मी की वजह से जो है टेम्परेचर हाई की वजह से लवणता सबसे अधिक पाई जाती है, जबकि सबसे कम लवणता आपका जो है वो इक्वेटर पे दिखेगी। तो इस तरह से जो है अगर हम यही आपका पोल पे गए, दोनों पोल, उत्तरी पोल और दक्षिणी पोल, तो पोल पे बर्फ जमे रहने के कारण जो है ध्यान रखेंगे कि ध्रुव के पास बर्फ रहते हैं और जब बर्फ पिघलेंगे तो उसके कारण क्या होगा, उसके कारण जो है वो वहां के जल के खारापन कम हो जाएंगे। तो इस तरह से ध्रुव के पास भी आपका कम रहेंगे, दोनों ध्रुव के पास। इक्वेटर पर अधिक रहेंगे क्योंकि टेम्परेचर अधिक रहती है, भूमध्य रेखा पे भी कम रहेगी क्योंकि यहाँ पे डेली बारिश होती है। तो इस तरह से जो है वो ध्यान रखेंगे, इसका आंसर हो जाएगा आपका ए प्लस बी, यानी कि महासागरीय जल में सबसे अधिक लवणता पाई जाती है कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच, जबकि विषुवत रेखा के पास कम लवणता पाई जाती है। तो इस तरह से क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा आपको। अगला क्वेश्चन है कि महासागरीय जल में सबसे कम लवणता कहाँ पाई जाएगी? तो सबसे ज्यादा लवणता हम लोग देखें कि कर्क रेखा और मकर रेखा के पास पाई जाती है। तो सबसे कम लवणता कहाँ पाई जाएगी? तो पिछला क्वेश्चन में ही देखें, इसका आंसर विषुवत रेखा हो जाएगा, यानी कि विषुवत रेखा के पास जो है वो सबसे कम लवणता पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है कि ध्रुवों के पास लवणता पाई जाती है। ध्रुवों के पास, आप सभी इसका आंसर करें, अभी बता चुके हैं पिछला क्वेश्चन में, यानी कि पोल पे, ये दोनों पोल की अगर बात करें तो लवणता पर क्या प्रभाव पड़ेगी, दोनों पोल पे कम होगी, ज्यादा होगी, बराबर या कोई नहीं। तो ध्रुवों के पास लवणता पाई जाती है अधिक या कम, सभी लोग आंसर करें। तो इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा, क्योंकि पहले ही बताए हम कि ध्रुवों के पास बर्फ जमे रहते हैं और बर्फ के पिघलने की वजह से वहां पे लवणता कम पाई जाती है। तो इस तरह से ये तीन चार क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप सभी ध्यान से बनाएंगे, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, आप सभी को इसका आंसर करना है। सही से पहले क्वेश्चन आप सभी पढ़ें, उसके बाद आराम से ऑप्शन पढ़े आंसर करेंगे। अगर कर्क रेखा से मकर रेखा की ओर चले तो महासागर में लवणता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे, ऑप्शन को ध्यान से पढ़ेंगे, तभी आप सभी आंसर करेंगे। समय देते हैं, सभी लोग आंसर करेंगे। अगर कर्क रेखा से मकर रेखा की ओर चले तो महासागर में लवणता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? एक नंबर है पहले घटेगा फिर बढ़ेगा, बी है पहले बढ़ेगा फिर घटेगा, सी है कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा और डी इनमें से कोई नहीं। तो कह रहा है कि कर्क रेखा से मकर रेखा की ओर चले, तो ये हमारा इक्वेटर था, देखे थे अभी, और इसके ऊपर कर्क रेखा और इसके नीचे मकर रेखा। तो सभी लोग आंसर करें, कर्क रेखा से मकर रेखा की ओर चले तो महासागर में लवणता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बिल्कुल आप सभी का आंसर जो है वो सही होना चाहिए, सही होना चाहिए, सही है भी। तो अगर कर्क रेखा से मकर रेखा की ओर चले तो देखिए कर्क रेखा पर अभी हम लोग देखें कि यहां पर जो है लवणता अधिक होती है, लेकिन आपका इक्वेटर पे लवणता कम होती है, फिर मकर रेखा के पास लवणता अधिक हो जाती है। तो कर्क रेखा से अगर हम मकर रेखा की, सॉरी, कर्क रेखा से अगर हम इक्वेटर के पास पहुंचे तो कर्क रेखा से इक्वेटर तक पहुंचने में पहले घटेगा, यहां पर जो है घटकर कम हो गया।
और फिर जो है वो आपका इक्वेटर से लेकर मकर रेखा तक गए तो यहाँ पे बढ़ना शुरू कर देती है। तो कर्क रेखा और मकर रेखा पर अधिक रहती है जबकि इक्वेटर पे कम होती है। तो कर्क से इक्वेटर तक गए तो पहले घटेगा और फिर जो है इक्वेटर से मकर रेखा की तरफ गए तो बढ़ेगा, यानी कि इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा, यानी कि पहले घटेगा फिर बढ़ेगा। तो इस तरह से ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा आप सभी का। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आप सभी बनाइए। अगर उत्तरी ध्रुव से विषुवत रेखा की तरफ बढ़ें तो महासागरीय लवणता पर क्या प्रभाव पड़ेगी? अगर जो है वो उत्तरी ध्रुव से विषुवत रेखा की तरफ, अब हमारा उत्तरी ध्रुव यही था और यहां पर विषुवत रेखा इक्वेटर, तो उत्तरी ध्रुव से विषुवत रेखा की तरफ बढ़ें तो महासागरीय लवणता पर क्या प्रभाव पड़ेगी? सभी लोग आंसर करें। एक नंबर है घटेगा फिर बढ़ेगा, बी है बढ़ेगा फिर घटेगा, सी है कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, डी कोई नहीं। तो अगर उत्तरी ध्रुव से विषुवत रेखा की तरफ बढ़े तो महासागरीय लवणता पर क्या प्रभाव पड़ेगी? सभी लोग आंसर करें। जितने लोग हैं सभी लोग आंसर करें, समय देते हैं, आराम से क्वेश्चन को पढ़े और आंसर करें। आराम से आंसर करना है। कभी-कभी होता क्या है कि आप जल्दबाजी में आते हुए क्वेश्चन को भी गलती कर देते हैं और एग्जाम में भी ऐसा करते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। आप पहले क्वेश्चन को आराम से पढ़े, आराम से आंसर करें, नहीं कि जल्दी के चक्कर में आप जो भी बनाए वो गलती हो गया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जैसे एग्जाम में 100 क्वेश्चन है तो एग्जाम में आप ये ना देखें कि हमें 100 क्वेश्चन बनाना है, हम 60 क्वेश्चन ही बनाए लेकिन हम सही बनाए, हम 70 क्वेश्चन ही बनाए लेकिन सही बनाए, तो आपका रिजल्ट नहीं रुकेगा। और कितने लोग हैं कि जो है वो अटेम्प्ट के चक्कर में जो है वो 95 अटेम्प्ट लेंगे, 100 अटेम्प्ट लेंगे, तो उनका जो है वो 25 गलती होगा, 30 गलती होगा, तो ऐसी स्थिति में आपका रिजल्ट जो है वो रुक जाती है, नहीं आ पाती है। तो इसलिए जल्दबाजी के चक्कर में गलती नहीं करना है। आप सभी क्वेश्चन को आराम से पढ़े और आंसर करें, क्वेश्चन को समझे तभी आंसर करें। तो अगर उत्तरी ध्रुव से विषुवत रेखा की तरफ बढ़े तो महासागरीय लवणता पर क्या प्रभाव पड़ेगी? बिल्कुल आप सभी का जो है सही है। एक यहाँ पर जो है देखिए कि लवणता सबसे कम होती है क्योंकि बर्फ पिघलती है, और यहाँ पर तो पहले जो है अगर हम पोल से उत्तरी ध्रुव से जो है वो कर्क रेखा तक आएंगे तो देखिए कि पहले बढ़ेगा, कर्क रेखा तक बढ़ेगा, फिर कर्क रेखा से इक्वेटर की तरफ गए तो फिर जो है वो आपका घटेगा क्योंकि इक्वेटर पर कम होती है, आपका जो है पोल पे कम होती है। तो पोल से कर्क रेखा तक बढ़े, बढ़ेगा और फिर जो है वो आपका कर्क रेखा से इक्वेटर तक जो है वो घटेगा। तो ध्यान रखेंगे ये हमारा उत्तरी ध्रुव है, यहां से हम नीचे गए तो ये कर्क रेखा, तो उत्तरी ध्रुव से कर्क रेखा तक आए तो पहले बढ़ा और कर्क रेखा से फिर इक्वेटर तक गए तो फिर घटा, और फिर अगर इक्वेटर से हम मकर रेखा की तरफ गए तो मकर रेखा तक बढ़ेगा, और फिर मकर रेखा से अगर हम आपका पोल तक गए तो फिर जो है वो घटेगा और पोल पर जाकर कम हो जाएगा। तो इस तरह से प्रत्येक पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर रखेंगे इससे रिलेटेड क्वेश्चन में, ताकि अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो किसी भी तरह से एग्जाम में घुमाकर क्वेश्चन पूछे आप उसे बना सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सभी लोग आंसर करें। इसका आंसर बी नंबर होगा, पहले बढ़ेगा फिर घटेगा। तो इस तरह से आप सभी का ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। आप सभी का ये क्वेश्चन क्लियर हुआ या नहीं? अगला क्वेश्चन है कि सबसे खारापन जल कहाँ पाई जाती है? सबसे खारापन जल कहाँ पाई जाती है? आंसर करें। एक नंबर है लेक वान झील, बी है काला सागर, सी है ए प्लस बी और डी इनमें से कोई नहीं। तो सबसे खारापन झील जो है वो कहाँ पे है, सबसे खारापन जल कहाँ है? तो इसका आंसर सभी लोग कमेंट करें, सभी लोग कमेंट करें। इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा लेक वान झील। लेक वान झील जो है वो सबसे खारापन जल है जो कि तुर्की में स्थित है और इसके खारापन जो है अगर देखा जाए तो 389, 389 प्रतिशत इकाई जो है इसका खारापन है। तो ध्यान रखना है कि 389 प्रतिशत इकाई जो है इसका खारापन है। तो सबसे ज़्यादा खारापन जो है वो कहाँ है? तो तुर्की के लेक वान झील में, जिसका खारापन तीन सौ नवासी प्रतिशत इकाई है। तो ध्यान रखना है ये तुर्की के अंदर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है आज का, लास्ट क्वेश्चन 16 नंबर क्वेश्चन है कि सबसे कम खारापन जल पाई जाती है। सबसे कम खारापन जल पाई जाती है, आंसर करें सभी लोग। सबसे कम खारापन, अभी हम लोग देखें कि लेक वान झील में सबसे अधिक खारापन पाई जाती है। बी है काला सागर और डी है ए प्लस बी है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका तो आंसर आप सभी निकाल लेंगे, क्योंकि आप सभी को ऑप्शन पकड़ने का जो है वो अब आदत हो गया होगा। आप सभी अब मेरे गूगली को भी पहचान गए होंगे। मेरा काम यही है कि आप सभी को जितना हो सके क्वेश्चन में फंसाना, ताकि आप जो है वो निखरे। तो निखारना मेरा काम है, लेकिन इसका क्वेश्चन, इसका ऑप्शन जो है आप सभी पकड़ लेंगे। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी जो है वो अब मेरे गूगली को पहचान लिए हैं और उस पर आप जो है वो सिक्स लगाएंगे। ठीक है, तो सबसे कम खरापन जल बिल्कुल आप सब जो है सिक्स लगा ही दिए। सबसे कम खरापन जल जो है वो काला सागर, यानी कि बी हो जाएगा। काला सागर सबसे कम खरापन जल काला सागर में, जिसके अगर बात करते हैं खरापन का तो इसके अंदर जो है 18% इकाई जो है वो आपका खरापन है, 18% इकाई इसका खरापन है, जबकि उसका हम देखें तो तीन सौ नवासी प्रतिशत इकाई थी। तो इस तरह से सबसे कम खरापन जल जो है वो काला सागर में, और सबसे अधिक खारापन किसका है तो आपका लेक वान झील में है जो तुर्की में स्थित है, और वही आपका काला सागर यूरोप में स्थित है। तो आज के 16 महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे आपके एग्जाम के दृष्टि से।
अभी हम लोग और जो है वो जल मंडल से रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे, जिसमें देखेंगे कि महासागरीय जल, महासागरीय तल को जो है कितने भागों में बांटा जाता है और कैसे कैसे वहाँ से क्वेश्चन अराइज होते हैं। तो ये सारे पॉइंट को हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज जो है वो सोलह क्वेश्चन ही थे, लेकिन आपके लिए आज के लिए सवाल हमारा जवाब आपका में एक क्वेश्चन है कि स्थल समीर कब चलती है, स्थल समीर कब चलती है, इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। तो जरूर आप सभी बताएंगे कि स्थल समीर कब चलती है और आप सभी को कैसा लग रहा है तैयारी, आप सभी को क्वेश्चन कैसा लग रहा है और आप सभी का तैयारी कैसा चल रहा है। आ, लग रहा है कि जो है इसे कर लेंगे तो कुछ बेहतर आप कर सकते हैं या नहीं, तो बिल्कुल लगना भी चाहिए, क्योंकि आप अगर सही ढंग से फॉलो करते हैं, ईमानदारी से अगर क्लास को फॉलो करते हैं तो आपको कहीं पे भी दिक्कत नहीं होगी, आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। इसलिए आप सभी मेहनत करें। आपके लिए मैं बेहतर से बेहतर क्वेश्चन लाता हूं ताकि आपको जो है वो समझाया जा सके, आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर किया जा सके। तो इस तरह से आप सभी फॉलो करते रहें। आज यहीं तक, फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में जल मंडल के साथ ही। तो आप सभी इस बीच जितना हो सके वीडियो देखे, पीछे के वीडियो रिकॉल करें। और मैं बार-बार कहता हूं कि जब आप लाइव में जुड़ते हैं तो लाइव में जुड़ने के बाद आपको जब समय मिले आप जो है एक दो बार और तुरंत जो है चौबीस घंटा के अंदर में इसे दो बार कम से कम देखें, देखिए कि आपका पूरा क्वेश्चन पे कमांड हो जाएगा। तो इस तरह से आप फॉलो करते रहें, आपको कहीं पे भी कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी ज़रूर समझे होंगे। आप सभी अपने फ्यूचर के लेकर जो है वो काफ़ी एक्टिव हैं, तो अगर ऐसे करते हैं तो आपका तैयारी बेहतर होगा। मैं पूरा, मुझे पूरा विश्वास है कि आप अपने तैयारी के प्रति जो है ईमानदारी बरतते होंगे। तो ठीक है, आज यहीं तक, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। गुड नाइट सभी को, गुड नाइट।